हमिर्पुर्स थित शिव मंदिर में सात्मा गनेश उसव बड़े ही धूमधाम के साथ आरम कर दिया गया है। सितंबर को बंडारे का आयोजन किया जाएगा, बेश सितंबर को मूर्तियों को ब्यास नदी में बिसरजित किया जाएगा। इस सबसब पर गनपती मंदिर कमेटी के सदस्ते सौरव सोनी, विज्य सोनी, अनपम सोनी, गौरव, आकास, संजूव, अन्य मौजूद रहे। जो भी कोई सच्चे मंद से मांगता है, उनकी मनों कमना अवश्य पूर्ण होती है। आज 13 सारीक को इनकी स्तापना शिव मंदर हमिर्पु में की जाएगी। और 21 सारीक को भंडारे का योधन की गया है। 22 सारीक को चनिवार के दिन इनका विसरजन अलवन व्यासनाजी में की जाएगा। और सभी इलाका वासी से मेरा दिविजन है कि वो मंदर में आए। और शाम को आट से दत भजन संजय का अनंद रहा। इलाका वासी से बड़री एनका वासी में आंद आराम के अनंद आराम सनाशी में की एंडारावका maar हाँ वासी की जाएगाघ में की अनंद एंडारे के व Imt. आ. वहीं सुजानपुर शेहर में गनपती उससप का आयोजन किया गया इस दोरान बिदिवत तरीके से सोभा यात्रा निकाली गई वहीं मध्य ग्राउंड में गनेश मूर्ती की स्थापना करवाई गई इस मौके पर व्यापारमंडल अधिकारी सुजानपुर शिवदेव सिंग ने विशेष पूजापार्ट में भाग लिया और मूर्ती स्थापना में सियोग किया स्थानिया युवाओं के सियोग से सुजानपुर में गनेश उस्तव का आयोजन 23 सितंबर तक चलेगा गनेश उस्तव में प्रती दिन पूजा पाठ भजन किरतन वो आर्थी का आयोजन होगा वहीं अन्तिम दिन बीदिबत सोभा यात्रा निकाल कर मूर्ती ब्यास संगम में विसरजित की जाएगी शुभरम मौके पर पहुंची एस्तिम सुजानपुर ने गनेश भगवान की इस उस्तव को लेकर सभी को बढ़ाई दी उन्होंने कहा कि गनेश उस्तव का आयोजन शहर में होना भाग्या एवं सौभाग्या का परतीक होता है ब्यापारिक द्रिस्टिकून सुख शान्ती इवं अन्या अध्यात्मिक शान्ती के लिए इस गनपती उस्तव का आयोजन किया जा रहा है इस मौके पर नगर पहिश्द उपाद्यक्ष कमलेश्ट कुमारी बाठ पहिश्द जोती शर्मा पंचैत परधान विने कुमार थानपर भारिस जानपुर श्यामलाल एसाई चमलाल कनेश उस्तव कमेटी आयोजक मनीश कुमार विशिश रूप से उपस्तित रहे